हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। Sona Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं बिल्कुल मार्केट स्टाइल, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी खस्ता कचौड़ी की रेसिपी। हमारे यहाँ इसे सब चाय के साथ बहुत पसंद करते हैं और इसे कई तरीके से बनाया जाता है, लेकिन आज हम आपको बहुत ही आसान तरीका बताएँगे इसे बनाने का। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। वीडियो मेरी पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। इसके लिए हमने सबसे पहले ये मैदा ले लिया है। मैदा हमने 750 ग्राम लिया है। आज हम इसकी क्वांटिटी ज़्यादा बना रहे हैं, कम से कम 8 से 10 लोगों के लिए। तो इसमें हमने डाल दिया एक चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच अजवाइन और ये आधा कटोरी हमने इसमें रिफाइंड ऑयल डाल के इसका अच्छे से कहते हैं ना मोयन बनाते हैं, तो बस वो मोयन हमें दे देना है। तो इसे अच्छे से हम हाथों से मिक्स करते हुए पूरे आटे में बना लेंगे। ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी पहचान है कि जब ये थोड़ा सा बंधने लगे ना, मतलब कि हमारा खस्ता परफेक्ट है। बस इस स्टेज पे हम इसमें थोड़ा सा पानी डालते हुए थोड़ा थोड़ा सा इसका एक सख्त सा आटा तैयार कर लेंगे। पानी हमें नॉर्मल चाहिए, कोई गर्म नहीं। हम नॉर्मल पानी से इसे, ये देखिए हमने इसका सख्त सा आटा तैयार कर लिया है। और अब हम इस पे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल लगा के ये इसे थोड़ी देर के लिए हम लगभग आधे से एक घंटे के लिए इसे रेस्ट होने के लिए रख देंगे। अब तब तक हम अपने मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो हमने आज हम ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो क्वांटिटी हमने ज़्यादा रखी है। ये देखिए हमने 7 से 8 प्याज ली है मीडियम, और उसे हमने हैंड चॉपर जो होता है उसमें हमने चॉप कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच सौंफ और एक छोटा चम्मच हमने इसमें अजवाइन डाल दी है। और ये हमने पेस्ट लहसुन और मिर्ची का रखा है, इसे भी हमने अच्छे से, जिसमें अदरक कूटते हैं ना, उसमें हमने अच्छे से इसे कूट लिया है। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी थोड़ा सा पीस सकते हैं, हल्का सा। तो इसमें लहसुन की क्वांटिटी ज़्यादा रहती है। और ये हमने खूब ढेर सारा हरा हरा धनिया लिया है। हरा धनिया तो हर चीज़ को बहुत ही बेस्ट बना देता है। तो बस इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे ये चने का सत्तू। भुना चना होता है ना, अगर आपके पास सत्तू पैकेट वाला है तो वो ले लें। और ये देखिए अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच सरसों तेल।
और अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। ये हमने भरा मिर्चा जो हमारी दादी नानी भरती थी ना, बस वो हम इसमें ऐड कर देंगे अब, क्योंकि इससे ना इसका ये जो हमारे यहाँ इसे घाटी बोलते हैं, सत्तू का मिक्सचर जो होता है तैयार करते हैं ना, इसका इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये सब हम इसे अच्छे से मिला देंगे। हमें इसमें बेसन सत्तू थोड़ा कम लग रहा था तो हमने इसमें आधा कटोरी सत्तू और ऐड किया है। सत्तू हमें इसमें सिर्फ बाइंडिंग के लिए चाहिए होता है कि प्याज और सत्तू थोड़ा सा मिक्स होके हमें एक अच्छा सा बाइंड दे। बस ये देखिए हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। ये देखिए, और ये बिल्कुल भी सूखा नहीं कि बस मतलब आप ज़्यादा सत्तू भी ना डालें, थोड़ा सा प्याज ज़्यादा होनी चाहिए इस मिक्सचर में, तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बस ये हमारा मिक्सचर तैयार है और अब हम अपनी कचौड़ियाँ बना लेंगे। ये आटे को भी हमने एक घंटे के लिए रख दिया था। ये देखिए हमने ये लोई ले ली है। लोई आप छोटी ले, बहुत छोटी भी नहीं और बहुत बड़ी भी नहीं, तो कचौड़ियाँ बहुत ही अच्छी बनती हैं। ये हमने देखिए इस साइज़ की हमने लोई ले ली है। बस इसे थोड़ा सा आटा लगाते हुए ऐसे हाथों से हम इसे गहरा करेंगे, जिससे हमारी फिलिंग इसमें अच्छे से हो जाए। ये देखिए बस एक से डेढ़ चम्मच इसमें फिलिंग हमारी इनफ होगी। बस इतना ही आप देख के उस हिसाब से ही करें, बहुत ज़्यादा भी फिलिंग होगी तो फटने का डर होगा, तो इतना ऐसा नहीं करना है। बस इसे हल्के हल्के हाथों से हल्का सा ऐसे दबाते हुए, प्रेस करते हुए हम इसे अपनी कचौड़ी बना के देखिए ऐसे तैयार कर लेंगे। और इसे हमें बेलना नहीं है, बस इसे हमें अपने हाथों से ही ऐसे, ये देखिए अभी हम आपको करके दिखाएंगे। बस हम इसे ऐसे ही ऐसे दबाते हुए अपनी हथेलियों से ऐसे ही करके प्रेस कर देंगे। आपको थोड़ा सा और चाहिए तो हल्का हल्का साइड से अपनी हथेलियों से ऐसे दबा दें। बस हमारी कचौड़ी बनके ऐसे ही सारी तैयार हो जाएंगी। ये देखिए दूसरा भी उसी तरीके से हम आपको करके बताते हैं। बस हमें लोई जो आटा हमें लेना है ना, वो हमें थोड़ा कम लेना है, छोटा लेना है, जिससे फिलिंग भी उसमें होगी ना तो वो फिर साइज बढ़ेगी। तो छोटी छोटी कचौड़ियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। तो बस ऐसे ही हम इसे गहरा करते हुए ये अपना दूसरा भी बना लेंगे। सिर्फ एक चम्मच या एक चम्मच से कम ही फिलिंग में आपका ये बन जाएगा। ये देखिए बस इसी तरह हमें दबाते हुए कचौड़ियाँ अपनी बना के सारी तैयार कर लेनी है। आज ये कचौड़ी हम मैदे से बना रहे हैं। आप इस कचौड़ी को आटे से भी बना सकते हैं। वो उसमें भी आटे से भी बनी हुई कचौड़ी बहुत अच्छी लगती है। तो आप जो भी पसंद करते हैं जिस तरीके की, आप वैसे कचौड़ियाँ बना के तैयार कर लें। ये देखिए, ऐसे हमने हाथों से ऐसे ऐसे दबा लिया। अगर आपको लगे कि नहीं ये मोटी लग रही है तो आप हल्का सा ऐसे ऐसे हाथों से प्रेस कर लें। बस इसे बेले नहीं। तो ये बिल्कुल मार्केट वाली कचौड़ियाँ लगती हैं। अगर आप बेल देंगे ना तो वो फिर सॉफ्ट सी हो जाएँगी, वो उतनी अच्छी नहीं लगेंगी। तो बस ऐसे ही हमें सारी कचौड़ी हमने तैयार कर ली है। और अब हमने लिया है रिफाइंड। इसे हमने हमने लोहे की कढ़ाई में ये सारा फ्राइंग का काम किया है। तो हमने थोड़ा सा आटा डाल के देखा कि हमारा तेल हो गया है कि नहीं, क्योंकि इसमें हमें तेल तेज़ नहीं चाहिए होता है। आप गरम करके फिर इसे एकदम डाउन कर दें कि हमारी कचौड़ियाँ धीरे धीरे बहुत लो फ्लेम पे, जितना ये लो फ्लेम पे होंगी ना, उतनी ही ये खस्ता होती हैं। अगर आप तेज आंच पे इसे जल्दी जल्दी कर देंगे ना तो ये खस्ता नहीं होंगी, फिर अच्छी नहीं लगेंगी। तो इसे हमें अच्छा टाइम देते हुए और बहुत धीमी धीमी आंच पे इसे पकाना है। थोड़ा सा इस प्रोसेस में टाइम लगता है, बट ये टेस्ट में बहुत अच्छी लगती हैं। तो बस ये देखिए, हमें फ्लेम को लो ही रखना है। अगर आप फ्लेम को लो रखेंगे तो आपकी कचौड़ियाँ ऊपर से भी बिल्कुल भी वो जो फूल फूल जाती है ना, वैसे ही नहीं लगेंगी। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे बनाते हैं तो वो ऊपर से पूरे बबल्स जैसे वो हो जाते हैं और उससे कचौड़ियाँ खस्ती भी नहीं होती हैं। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें तो आपकी कचौड़ी बहुत परफेक्ट बनेगी। ये देखिए, बस इसे ऐसे ही धीरे धीरे दोनों साइड से पलटते हुए हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए धीरे धीरे ऐसे ही दोनों साइड से। और ये थोड़ी सी हल्की सी गोल्डन ब्राउन हल्की सी होती है ना तो ये देखने में भी और टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है। और ये देखिए कितनी बढ़िया से ये पक रही है कि ये ऊपर से जैसे होता है ना कि फूल फूल के फट जाती हैं, ऐसे ये लगती हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये तो पर्सनली मुझे चाय के साथ ना बहुत पसंद आती है। कुछ नहीं, आप कचौड़ी बनाइए और चाय के साथ इसका टेस्ट तो गजब ही हो जाता है। फ़िलहाल हमारे यहाँ तो सभी इसे चाय के साथ बहुत पसंद करते हैं। तो ये देखिए हमने अपनी कचौड़ियाँ बना के ये दूसरा भी, दूसरा लॉट भी हमने ऐसे ही डाल दिया है। और सारी कचौड़ियाँ हम ऐसे ही बना के तैयार कर लेंगे। बस आपको कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान देना है कि आपको लो फ्लेम पे इसे बनाना है जिससे कचौड़ियाँ खस्ता होंगी। और ये देखिए हमारी कचौड़ियाँ बनके तैयार हो गई और हमने इसके साथ सेवई भी बनाई है, क्योंकि मेरे हस्बैंड को इसके साथ सेवई बहुत पसंद है।
तो हमने सोचा कि लाओ इसके साथ सेवई भी बना देते हैं। तो ये देखिए कचौड़ी के साथ सेवई का कॉम्बो ऑफ़र। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिए ज़रूर से अपने घरों में। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनती हैं। बिल्कुल मार्केट में जैसी मिलती हैं ना कचौड़ियाँ हमें, बिल्कुल वैसी ही। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ।